Hello everyone, I am Neha and welcome back to my channel. तो आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। एक जो mpce021 का है ये टॉपिक, eating disorder, बिल्कुल लास्ट ब्लॉक का है और ये कई बार एग्ज़ाम्स में आ चुका है। जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जो प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं सिर्फ उसी को मैं डिटेल्स में आपको एक्सप्लेन कर दूंगी, जिससे कि आप अपने एग्ज़ाम्स के लिए एटलीस्ट सारे अगर ब्लॉक नहीं रीड कर पाते हैं, प्रिपेयर कर पाते हैं, तो एटलीस्ट उसके बारे में आपको पता हो और आप लिख सकें। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Eating disorder क्या होता है? वैसे आपको इसके नाम से ही पता चल जाता है कि eating disorder क्या होता है, बट इसमें कुछ ये, ये चीज़ें होती हैं कि जो पर्सन है या तो वो ईट और रिफ्यूज़ टू ईट, ठीक है, या तो वो बहुत ज़्यादा खाता है फूड को या फिर बिल्कुल ही रिफ्यूज़ कर देता है, जिसके टाइप्स को हम आगे आने वाली वीडियो आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। In order to satisfy a psychic need not a physical needs, मतलब कि फिजिकल नीड ना होते हुए भी एक अपनी साइकिक नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए eating disorder डेवलप हो जाती है। इसमें क्या होता है, the person does not listen to body signal और perhaps is not even aware of them, ठीक है। अगर हम नॉर्मल पर्सन जो होता है, जैसा कि मैंने यहाँ पे भी लिखा है कि एक नॉर्मल पर्सन जो है वो फूड को ईट करता है when hungry, ठीक है, जब वो भूखा रहता है तो खाना खाता है, and stop eating when the body does not need more, when he feels the signal of satisfaction. ये जो सेटिस्फेक्शन वाला सिग्नल होता है ये ब्रेन बॉडी तक नहीं पहुंचा पाता है, जिसकी वजह से ये जो eating disorder होती है डेवलप हो जाती है। तो अब हम आपको पता चल गया eating disorder क्या है और ये क्यों होता है, ठीक है। उसके कॉज भी हम आगे जाके डिटेल्स में पढ़ेंगे, ठीक है। उससे पहले हम पढ़ लेते हैं इसके टाइप्स क्या है, types of eating disorder. इसका सिंपल सा क्वेश्चन आता है कि what is eating disorder and treatment, cause, ये सारी uh, चीज़ें इसमें आती हैं और टाइप्स भी आ, आता, आ जाते हैं एग्ज़ाम्स में, ठीक है। तो क्या होता है, जो eating disorder है वो मेन थ्री टाइप्स के होते हैं। एक anorexia होता है, bulimia होता है और बीइंग eating disorder होता है, और अदर eating disorder भी हैं जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं anorexia नर्वोसा में। anorexia नर्वोसा जो है वो जनरली डेवलप होती है ड्यूरिंग एडल्सेंस और यंग अडल्टहुड, ठीक है। और ये ज़्यादा अफेक्ट करती है मोर वुमेन देन मैन, ठीक है, वुमेंस में ज़्यादा होता है ये eating disorder. और इसमें क्या करता है कि जो जिस पर्सन जो होता है वो avoid eating certain type of food जिस and several restricted their calories. जो बहुत ही ज़्यादा कैलोरीज़ की चीज़ें होती हैं, जो थोड़ी कैलोरीज़ की चीज़ें होती हैं उनको अवॉइड करने लगता है और जो टाइप फूड्स होते हैं उनको भी अवॉइड करने लगता है, अ, क्योंकि उनकी जो मॉनिटरिंग दियर weight, क्योंकि उनका जो बॉडी शेप है वो बना रहे। अब जैसा कि बताया मैंने कि जनरली डेवलप होता है during adolescence and young adulthood. तो इस, इस स्टेज में आ, बच्चे क्या होते हैं, पर्सन क्या होते हैं कि अट्रैक्टिव दिखने के लिए बहुत सारी चीज़ों को फॉलो करते हैं, जिसकी वजह से ये anorexia नर्वोसा जैसी जो डिसऑर्डर है वो डेवलप होती हैं। ठीक है, इसमें ये है कि क्या करता है जो क्लाइंट है वो अवॉइड ईटिंग सर्टेन फूड, ठीक है, टाइप्स ऑफ फूड जो बहुत ही ज़्यादा कैलोरीज वाली चीज़ें होती हैं उसको बिल्कुल अवॉइड करता है, जिसकी वजह से उसका जो weight है वो डाउन होने लगता है। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट bulimia नर्वोसा में। bulimia नर्वोसा में क्या होता है कि जो पर्सन है उसको शो उसको कंट्रोल नहीं होता है खाने पे, वो बहुत ही ज़्यादा people with bulimia rapidly eat lots of carbohydrate rich food, ठीक है, और अनकंट्रोल वे में खाते हैं, जैसे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट रिच फूड क्या होते हैं, कुकीज़ हो सकती है, एक आइसक्रीम अगर एक पर्टिकुलर छोटे अमाउंट में, स्मॉलर अमाउंट में खाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बट वो क्या होता है कि इनसे अनकंट्रोल वे जो मैंने बोला उसमें कि पूरा एक पिज़्ज़ा खा जाना, पूरा एक टब खा जाना आइसक्रीम का, पूरे बहुत सारे पैकेट्स खा जाना पोटैटोज़ के, चिप्स के, इस तरीके के फूड को कंजम्पशन करने लगते। ओके, तो जब बहुत सारी चीज़ें कंजप्शन होने लगती हैं, कैलोरीज़ का कंज्यूम कर लेते हैं, तो फिर उसके बाद क्या हो करते हैं कि ये फोर्स करते हैं वॉमिट करने का। ठीक है, फास्ट रखते हैं बहुत ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में एक्सरसाइज कर लेते हैं, जिसकी वजह से इनकी बॉडी पे बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है। फोर्स वॉमिटिंग की वजह से इनका जो गले का एरिया होता है उसमें स्वेलिंग हो जाती है, पेट में बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है। अब आते हैं बिंज eating disorder में। जैसा कि हमने बात की थी कि bulimia में एक अनकंट्रोल वे में पर्सन फूड को कंजप्शन करने लगता है। बिंज eating, eating disorder में क्या होता है कि पर्सन जो है वो एक ट्रिगर, कोई चीज़ अगर ट्रिगर कर रही है उसकी वजह से पर्सन उस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा खाने लगता है। आ, कहा जाता है कि जब पर्सन स्ट्रेस होता है तो वो बहुत ज़्यादा, कुछ लोग होते हैं बहुत ज़्यादा खाने लगते हैं और बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में फूड कंजप्शन करने लगते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बिल्कुल ही अवॉइड करने लगते हैं खा फूड को। तो ये एक क्या हुआ कि ट्रिगर हो गया कि किसी पर्टिकुलर सिचुएशन की वजह से या तो बहुत लार्ज अमाउंट में फूड का कंजप्शन करना या तो फिर बिल्कुल ही फूड को अवॉइड कर देना, ठीक है। तो ये बीइंग eating disorder के अंडर में आता है। तो एक बार मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर देती हूँ। anorexia नर्वोसा में क्या होता है कि आ, क्या करते हैं कि अवॉइड करने लगते हैं फूड को, ठीक है, आ, अपने ओवर weight ना हो जिसकी वजह से, और बॉडी शेप के लिए। और bulimia नर्वोसा में आ, इसमें अनकंट्रोल वे में जो क्लाइंट है वो खाने लगते हैं और शॉर्ट पीरियड में, और फिर उस को जब बहुत ज़्यादा कंजप्शन कर लेते हैं फूड का लार्ज अमाउंट में इन शॉर्ट पीरियड में, तो फिर ये फोर्स करते हैं वॉमिटिंग करने की और फास्ट बहुत ज़्यादा रखने लगते हैं, एक्सेसिव एक्सरसाइज करने लगते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होता है हेल्थ के लिए। और बीइंग डिसऑर्डर में कि किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में कोई सिचुएशन अगर ट्रिगर कर रही है तो उसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा कंजम्पशन करने लगते हैं फूड का, या तो फिर एकदम ही अवॉइड करने लगते हैं, ठीक है। ठीक है, अब आते हैं पीका पे। पीका एक अभी यहाँ पे मेंशन है कि जो डीएसएम है रिसेंटली आप पता ही होगा statistical manual and mental disorder, जिसमें सभी डिसऑर्डर्स को आ, सारे सिम्टम्स वगैरह मेंशन होते हैं, तो उसमें इसको रिकॉग्नाइज़ किया गया है। इसमें क्या होता है कि जो क्लाइंट जो क्लाइंट है, मीन्स कि जो पर्सन होता है जिसको ये डिसऑर्डर होता है, वो फूड ना खाकर वो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें खा लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे यहाँ पे मेंशन है कि ice, dirt, soil, chalk, soap, paper, hair, cloth, wool, laundry, ये सारी चीज़ें वो क्या करता है, खाने लगता है। अब आते हैं rumination disorder. Rumination disorder mostly fetals जो होते हैं, न्यूबॉर्न बेबी होते हैं, उनमें ज़्यादा ये देखा जाता है, जिसकी वजह से उनका weight बहुत ही ज़्यादा कम होने लगता है। इसमें क्या होता है कि बच्चे बच्चों को फूड करवाया जाता है और फिर उनका जो डाइजेस्ट फूड नहीं हो पाता है तो जिसकी वजह से उनको बाहर एक एसिडिक फॉर्म में वो निकलता है और उनको लगता है कि वो फूड आ गया है, फिर उसको रिच्यू करके या तो उसको स्प्लिट कर देते हैं या तो फिर उसको दोबारा से निगल जाते हैं। तो इस तरीके का जो आ, होता है प्रोसेस वो रूमिनेशन डिसऑर्डर के अंडर में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है अवॉइडेंट और रिस्ट्रिक्टिव फूड इंटेक डिसऑर्डर, ये भी होता है। इसमें क्या होता है, जो बच्चे ही इन ये भी जो डिसऑर्डर है ये इन्फेंसी एंड अर्ली चाइल्डहुड में ही पाया जाता है, जिसमें ये होता है कि कुछ पर्टिकुलर फूड होते हैं उसको बच्चे नहीं खा पाते हैं, उसकी स्मेल से उनको दिक्कत होती है, ठीक है, उसके टेक्स टेक्सचर से, कलर से, टेस्ट से, उसके टेम्परेचर से, उस इस तरीके की उसको एक डिस्टर्बेंस होती है जिससे कि वो इस एक्सपीरियंस से सफ़र करते हैं, ठीक है। तो ये हो गए सारे types of eating disorder. तो जो ये लास्ट के मैंने थ्री बताए हैं ये बुक में नहीं है ignou की, ये मैंने एक्स्ट्रा लिया है फॉर नॉलेज, आप इसको एग्ज़ाम में भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो मेन जो हमारा था वो anorexia नर्वोसा, bulimia नर्वोसा और बिंज eating disorder है। ओके, अब नेक्स्ट हम चलते हैं कि what cause of eating disorder. एक साइकोलॉजिकल फैक्टर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। साइकोलॉजिकल फैक्टर्स में क्या होता है, जैसा मैंने अभी बताया कि बिंज डिसऑर्डर जो eating disorder था उसमें कुछ चीज़ें ट्रिगर करती हैं जिसकी वजह से depression, anxiety, स्ट्रेस में पर्सन क्या करता है, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फूड को कंजम्पशन कर लेता है, ठीक है, लार्ज अमाउंट में। इंटरपर्सनल फैक्टर्स भी हो सकते हैं। इंटरपर्सनल फैक्टर्स में क्या होता है कि जब आप किसी रिलेशनशिप में ट्रबल्ड होता है पर्सन और अपने इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है तो वो उस सिचुएशन में या तो बहुत फूड को छोड़ देते हैं पर्सन, या तो फिर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फूड को खाने लगते हैं, ठीक है। तो ये इंटरपर्सनल फैक्टर्स भी होता है। सोशल फैक्टर्स भी हो सकता है कि परफेक्ट बॉडी होनी चाहिए, narrow definitions of beauty, in reason की वजह से भी eating disorder हो सकता है, जिसमें पर्सन क्या करते हैं, क्लाइंट क्या करते हैं कि फूड को बिल्कुल ही छोड़ देते हैं, ठीक है। एंड बायोलॉजिकल फैक्टर्स जो anorexia नर्वोसा में हमने पढ़ा था वो सोशल फैक्टर्स के अंडर में आएगा। बायोलॉजिकल फैक्टर्स हो सकते हैं इरेगुलर हार्मोन फंक्शन, मतलब कि कुछ हार्मोनल फंक्शन जब होता है तो जो हमारा डेली का फूड कंजम्पशन होता है वो अप डाउन होता है, कभी हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं या तो फिर कम खाते हैं, जिसकी वजह से eating disorder जैसी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, या तो फिर ये जेनेटिक भी हो सकता है। ठीक है, अब आते हैं treatment of eating disorder. Okay, the biological treatment, family treatment, cognitive behavioural treatment and psychoanalytic treatment. तो जो बायोलॉजिकल treatment होता है इसमें क्या होता है कि थर्टी थ्री परसेंट केस ऐसे होते हैं कि जो ड्रॉप्ड आउट हो जाते हैं इस treatment से। इसीलिए कॉग्निटिव थेरेपी जो treatment है उसका रेट ज़्यादा है, इसमें लोग ज़्यादा मात्रा मतलब ज़्यादा हम इस treatment को यूज़ करते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल treatment को। Family treatment, family treatment means कि एक ग्रुप और एक टीम के तौर पर थेरेपिस्ट क्या करता है, treatment करता है, जिसकी वजह से जो टास्क दिया जाता है जो क्लाइंट है उसमें उसकी फैमिली क्या करती है, हेल्प करती है। मान लीजिए हमने अभी जो bulimia नर्वोसा के बारे में पढ़ा कि उसके ऊपर कंट्रोल नहीं रहता है खाने का, तो अगर फैमिली सपोर्ट करेगी कि हाँ आपको टू आवर्स के गैप में थोड़ा सा ही, थोड़े अमाउंट में ही खाना है, तो ये टास्क तभी कंप्लीट होगा जब फैमिली सपोर्ट करेगी। इसलिए फैमिली treatment भी बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, कॉग्निटिव बिहेवियरल treatment में क्या होता है कि पर्सन के thoughts, feelings and eating behaviour को इंटरेक्ट किया जाता है, थेरेपी थेरेपिस्ट जो है वो फोकस करता है। मीन्स कि जो बीइंग eating disorder में हमने देखा कि कोई चीज़ उसको ट्रिगर करती है जिसकी वजह से वो uh, इस सिचुएशन से सफ़र कर रहा है, तो जिसमें कॉग्निटिव बिहेवियरल treatment बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। साइकोएनालिटिक treatment जो है वो अनकॉन्शियस मोटिवेशन और कॉन्शियस मोटिवेशन को आ, के थ्रू डेवलप करता है इस treatment को। रिलेशन बनाता है अपना relationship between the therapist and the client to explore important relationship. जैसा कि हमने साइकोएनालिटिक थ्योरी थेरेपी पढ़ी थी, जिसमें uh, कौन सी थेरेपी हमने डिस्कस की थी, एक तो ड्रीम एनालाइज किया था, ठीक है, और एक थ्योरी थी फ्री एसोसिएशन, जिसमें कि जो क्लाइंट है वो अपनी हर एक बात को थेरेपिस्ट के सामने रख सकता है, जिसकी थेरेपिस्ट के सामने रख सकता है, जिसकी वजह से कि हमें रीज़न पता चल सकता है कि जो eating disorder है वो किस वजह से इतना एक्सपीरियंस कर रहा है क्लाइंट। जैसे कि बीइंग eating disorder में जो चीज़ ट्रिगर कर रही है उसको हम इस treatment के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये था eating disorder, उसके टाइप्स एंड कॉज और treatment of eating disorder. I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए for for more further videos. Thanks for watching.